संग्लासेस वर्सेस गॉगल दोस्तों बहुत सारे लोगों के मन में खयाल आता है कि क्या वो संग्लासेस चुने या फिर गॉगल लगाए देखिए यहां पर अगर आप गॉगल लगाते हैं तो आप इससे थोड़ा इस्टैनिस लुक तो पा लेते हैं बाहर आप घुबने ज नाइट दोनों चलता है हालकि हम इसको थोड़ा से इस्टैनिस नहीं मानते हैं लेकिन एक प्रोफेशनल वर्क के लिए संग्लास को ज़्यादा बेश्ट माना जाता है दूसरा रिजन संग्लास में आप पावर के सभी टाइब की लेंस लगवा सकते हैं चाहाए आपका सिं नाइन बेश कर्वर पर बना रहता है इसलिए आपका पावर जो होगा अगर आप साइड रेखेंगे तो चीजें जो है तेड़ी मेरी दिखाई दे सकती है आपको एक अच्छा विजन नहीं दिख पाएगा तो आपके लिए फिर गौगल बिल्कुल सहीं नहीं है गौगल अगर आपको सब्सक्राइब करने हैं और इसमें क्या है बहुत सारी आईसी वराइटी रहती है जिसमें लेंस की क्वालिटी अच्छे से समझ नहीं आ पाती है और गल्ती से आप इसको यूज कर बैखते हैं कई लोगों को आँख खराब हो जाती है और यह क्या होता है कि अ और इसकी ठीक वज़ा से साफ नहीं होने की वज़ा से इसके लेंस बहुत जल्दी खराब होते हैं। वहीं पर अगर आप संग्लास यूज कर रहें, तो यह आपको पावर में तो एलबल होती ही है। साथ ही साथ लेंस के बहुत सारी वराइटे मिलती है, आप अपने बज़ट के हिसाब से अच्छे से अच्छा लेंस चुन सकते हैं। ओगर फ्रेंट तो फाइनली गौगल और संग्लास में क्या बेच्ट है यह जान लेते हैं। देखें, यहाँ पर आपको कुछ चीज़े ध्यान रखनी है कि अगर आपका पावर ज़्यादा है और गौगल लगाने का मन कर रहा है तो आपको क्या करना है कि आपको कॉंटेक्ट लेंस यूज़ कर लेना है। उसके उपर आप गौगल लगा लेजिए तो ज़्यादा सही रहेगा। वहीं पर आगर आपका पावर कम है तो भी आप गौगल यूज़ कर पाएंगे। और आप इसको जब यूज़ करेंगे तो आपको डे, नाइट, कम्प्यूटर और आउट्डोर, इंडोर सब में एक साथ काम करेगा आपका एक ही ग्लासेस। ये फाइदा सबसे ज़्यादा संग्लास में बिलती है। मैं आज को विनर घोषित करूगा संग्लास को। इनफोर्मिशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए क्योंकि इससे हमारा वस्ताह बढ़ता है। क्या है झाल मैं एक साथ।